हाय दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? हमारे यूट्यूब चैनल प्रकृति की ओर में आपका स्वागत है। अक्सर मकर संक्रांति के त्यौहार पर देखने वाला तिल आकार में छोटा होता है, लेकिन इसमें पाए जाने वाले औषधि गुण वह काफ़ी लाभकारी होता है। सामान्य तौर पर तिल के बीज तीन रंग के होते हैं, सफ़ेद, काले और भूरे रंग के। कई औषधि गुणों से भरपूर इन तिल का प्रयोग कई प्रकार से किया जा सकता है। इसके सेवन से कई रोगों को दूर रखा जा सकता है। तिल औषधि गुणों से भरपूर होता है। तिल में protein, fibre, vitamin B one, phosphorus, iron, magnesium, calcium, copper व जिंक आदि गुण पाए जाते हैं। दोस्तों, तिल उच्च प्रोटीन शाकाहारी आहार होता है। तिल के बीज को शाकाहारी आहार के रूप में सबसे अच्छा विकल्प हो सकता है, क्योंकि इसमें प्रोटीन का अच्छा स्रोत माना जाता है। दरअसल प्रोटीन एक महत्वपूर्ण तो पोषक तत्व होता है जो मांसपेशियों और हड्डियों का निर्माण करता है, साथ ही शरीर को ऊर्जा भी प्रदान करता है। दोस्तों, तिल के सेवन से मधुमेह से भी बचा जा सकता है। तिल शरीर के इंसुलिन स्तर को नियंत्रित करता है, जिससे डायबिटीज़ लक्षणों को सामान्य करने में मदद मिलती है। दोस्तों, तिल में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट बेहद लाभकारी होता है। दरअसल फ्री रेडिकल्स शरीर के स्वस्थ सेल के साथ मिलकर शरीर को नुकसान पहुंचाते हैं। ऐसे में तिल में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट फ्री रेडिकल्स को खत्म करके शरीर को बीमारी से बचाने में मदद करता है। स्वस्थ हृदय के लिए जब शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ जाती है तो हृदय संबंधी रोग होने का खतरा बढ़ जाता है। इसके लिहाज से स्वस्थ हृदय के लिए तिल के बीज का सेवन बेहद लाभप्रद होता है। दोस्तों, तिल के सेवन करने से हड्डियों को मजबूत किया जा सकता है, क्योंकि तिल में सबसे ज़्यादा कैल्शियम की मात्रा पाई जाती है, जो हड्डियों की समस्याओं को दूर करता है। दोस्तों, तिल का सेवन करने से लो ब्लड प्रेशर में भी लाभकारी होता है। अगर किसी को लो ब्लड प्रेशर की परेशानी होती है तो तिल के सेवन काफ़ी हद तक आराम दिला सकता है। दोस्तों, यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल प्रकृति की ओर को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।